पब्लिक टीवी आपकी आवाद अभी उन्नाव में आयुजित जिला योजना समीती की बैठक में भाजपाईयों दोरा एक अधिकारी को मारने पीटने का मामला शांत भी नहीं हुआ था कि संत कभीर नगर में आयुजित जिलायोजना समीती की बैठक में वहां के विधायक को सांसद ने जूते चपल से जमकर पटाई कर दी हाला कि मौका मिलते ही विधायक भी सांसद को थपड़ बजाना नहीं भूले लेकिन इन दोनों प्रकरणों ने भाजपा की फजीहत कराने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी बताया जाता है कि दो दिन पहले उत्तरप्रदेश सरकार के समाज कल्यान मंतरी उन्नाव के प्रभारी मंतरी रमापती शासरी जिलायोजना समीती की बैठक कर रहे थे जिसमें सांसद विधायक सहित भाजपा के नेता भी मौदूद थे किसी बात को लेकर सांसद और विधायक ने समाज कल्यान अधिकारी की डीम सीडियों के सामने जम कर पिटाई कर दी पीटने वालों में सांसद साक्षी महराज और विधायक अनिल सिंग के समर्थक शामिल थे मामला तो अधीकारी की पिटाई का था लेकिन कुशी नगर में जब जिला यूजना समीती की बैठक शुरू ही तो बीच में एक कुरसी की दूरी पर बैठे सांसद शरद तिरपाठी ने किसी बात को लेकर विधायक राकेश बगेल पर जूतों की बोच्छार शुरू कर दी इतने में विधायक भी कहां चुप पैठने वाले थे उन्होंने दूसरी साइड से आकर सांसद पर चाटे बजा दिये जानकार बताते हैं कि किसी सड़क के उद्गहटन की सिलापट पर सांसद का नाम ना होने से वो राकेश बगेल से खफा थे उन्हें प्रभारी मंत्री आसुतोश टंडन के सामने मौका मिल गया और बगेल को जम कर जूतों से पीटा गया हाला कि जिलापरशासन ने एहतियात के तोर पर भारी पुलिस बल तैनात कर दिया लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि चुनाव नजदीक आते ही भाजपानेता इस तरह की हरकते करके जनता को क्या संदेश देना चाहते हैं क्या यही मोधी और योगी का सोशासन है क्या बाँ आते हैं झाल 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 झाल